हमारे शरीर को जितने भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, उनमें से पोटैशियम लिस्ट में सबसे ऊपर है। शरीर को इसकी बड़ी मात्रा में जरूरत पड़ती है और मैं यहाँ 4700 मिलीग्राम की बात कर रहा हूँ। शरीर को किसी दूसरे न्यूट्रिएंट की इतनी ज्यादा मात्रा में जरूरत कभी नहीं पड़ती। सवाल ये उठता है कि हमें इतने ज्यादा पोटैशियम की जरूरत आखिर क्यों पड़ती है? ऐसा इसलिए है क्योंकि पोटैशियम एक बेहद महत्वपूर्ण एंजाइम की जरूरत पूरी करता है जो सोडियम पोटैशियम पंप में शामिल रहता है। ये पंप आपके सभी नर्व सेल्स और सभी मसल सेल्स में मौजूद रहता है। ये एक ऐसा पंप है जो हमारे सेल्स की बैटरी को स्थापित करता है। इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस को प्रवाहित करने के लिए हमें इस पंप की जरूरत पड़ती है। मांसपेशियों के कॉन्ट्रैक्शन के लिए हमें इस पंप की जरूरत पड़ती है। ये कॉन्ट्रैक्शन आपकी आर्टरीज में होता है। हमें हार्ट की मांसपेशी के लिए इसकी जरूरत होती है। यहां तक कि किडनी को भी इसकी जरूरत पड़ती है। और आज हम आपकी डाइट में पर्याप्त पोटैशियम नहीं होने के परिणामों की बात करने वाले हैं। मुझे एक रिसर्च पेपर के जरिए कुछ नई जानकारी मिली है जिसे मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। पेपर का शीर्षक है टॉक्सिसिटी के बिना हाई पोटैशियम पैलियोलिथिक डाइट के फायदे प्राप्त करना। हजारों साल पहले स्टोन एज में इंसान 4700 मिलीग्राम से कहीं ज्यादा पोटैशियम लिया करता था। ऐसे तथ्य मिले हैं जो बताते हैं कि उस समय पर इंसान रोजाना 15000 मिलीग्राम तक पोटैशियम लेता था। ये मात्रा वर्तमान में 4700 मिलीग्राम के RDA से चार गुना ज्यादा है। फिर अगर हम उन स्तरों से पोटैशियम और सोडियम की तुलना करें तो सोडियम की तुलना में हमें 16 गुना ज्यादा पोटैशियम लेने के तथ्य मिल जाते हैं। कुछ ऐसे दिलचस्प और विश्वसनीय आंकड़े भी हैं जो दिखाते हैं कि सोडियम की तुलना में हमें कहीं ज्यादा पोटैशियम की जरूरत पड़ती है। हमारी किडनी सोडियम को जमा करके रखती है। हमारी किडनी में एक खासियत होती है, ये अतिरिक्त पोटैशियम को बाहर निकाल देती है और सोडियम को इकट्ठा करके रखती है। कई लोग कहते हैं कि पोटैशियम किडनी के लिए हानिकारक होता है, इसके कारण कई प्रॉब्लम्स पैदा हो सकती हैं। मैं आपको बता दूं कि केवल किडनी की बीमारी की फिफ्थ स्टेज, यानी कि जब किडनी पूरी तरह खराब हो जाती है, तभी पोटैशियम किडनी के लिए हानिकारक होता है। अगर किडनी की बीमारी से पहले आप बड़ी मात्रा में पोटैशियम लेते हैं तो ऐसा देखा गया है कि इससे किडनी की बीमारी से सुरक्षा मिल जाती है। एक औसत इंसान रोजाना लगभग डेढ़ कटोरी सब्जियां ही खाता है, जो कि पोटैशियम का प्राथमिक स्रोत है। केले से आपको बहुत ज्यादा मात्रा में पोटैशियम नहीं मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि एक केले से आपको केवल 300 मिलीग्राम पोटैशियम ही मिलेगा। इसलिए पोटैशियम की पूर्ति करने के लिए आपको बहुत ज्यादा केले खाने पड़ जाएंगे। केलों में बहुत ज्यादा फ्रुक्टोज भी होता है, जिसके कारण कई प्रॉब्लम्स पैदा हो सकती हैं। आलूओं में भी बहुत ज्यादा पोटैशियम होता है, लेकिन उसमें स्टार्च होता है, जिसके कारण कई प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। एक मीडियम साइज के आलू में लगभग 600 मिलीग्राम पोटैशियम होता है, लेकिन एक कटोरी हरी पत्तेदार सब्जी से आपको 500 से 800 मिलीग्राम पोटैशियम मिल जाएगा। अगर आप दिन भर में 5 से 10 कटोरी सब्जियां या सलाद खाएंगे तो आपको बहुत ज्यादा मात्रा में पोटैशियम मिल जाएगा। पॉइंट ये है कि हमें बहुत ज्यादा पोटैशियम की जरूरत होती है। हम जितना खा रहे हैं हमें उससे ज्यादा जरूरत होती है।
दुर्भाग्यवश एक औसत इंसान अपनी डाइट से पर्याप्त मात्रा में पोटैशियम प्राप्त नहीं कर रहा है और शायद आप कहेंगे कि लोग अपने सप्लीमेंट से पोटैशियम प्राप्त कर रहे हैं। मैं आपको बता दूँ कि सप्लीमेंट की एक टेबलेट से आपको उनचास से निन्यानवे मिलीग्राम पोटैशियम ही मिल पाता है। अगर रोजाना की बात करें तो उसके हिसाब से आपको पोटैशियम की पूर्ति करने के लिए पोटैशियम की बहुत ज्यादा टेबलेट लेने की जरूरत पड़ेगी। ऐसा करने के लिए आपको रोजाना सैंतालीस टेबलेट लेनी पड़ेगी और ऐसा कोई नहीं करेगा। अगर हम पोटैशियम की कमी की बात करें तो इस पर कोई ज्यादा ध्यान नहीं देता क्योंकि ज्यादातर पोटैशियम लगभग अट्ठानवे प्रतिशत पोटैशियम आपके सेल्स के अंदर मौजूद रहता है। इसलिए आप खून की जांच करके ये नहीं बता सकते कि आपके पोटैशियम की कमी है या नहीं है, क्योंकि ज्यादातर पोटैशियम आपके सेल्स के अंदर मौजूद रहता है और उसका पता लगाने के लिए आपको एक अलग तरीके का टेस्ट करना होगा, जिसे इंट्रासेल्यूलर पोटैशियम टेस्ट कहते हैं। मैं आपको बता दूँ कि शुरुआत में पोटैशियम की कमी के लक्षण दिखाई ही नहीं देते। शुरुआत में आपके डायाफ्राम में कमजोरी आ सकती है, जिसके कारण आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है, आपको थकान का सामना करना पड़ सकता है, आपकी धड़कन असामान्य हो सकती है, लेकिन ये सभी पोटैशियम की कमी के शुरुआती संकेत हैं। जब आगे चलकर पोटैशियम की कमी बढ़ने लगती है, तब आपको हाई ब्लड प्रेशर का सामना करना पड़ सकता है, आप में स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है, आपके शरीर में फ्लूइड जमा होने लगता है, आपकी हड्डियां कमजोर होने लगती हैं और आपको किडनी स्टोन भी हो सकता है क्योंकि पोटैशियम आर्टरीज और पेशाब से कैल्शियम को बाहर निकालने का काम करता है। जब लोग अपनी पेशाब की जांच करवाते हैं तो उनकी पेशाब में कैल्शियम का लेवल बहुत ज्यादा दिखाई दे सकता है क्योंकि उसके कारण एक ऐसा वातावरण तैयार हो जाता है जहां किडनी में स्टोन का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए आप समझ सकते हैं कि पोटैशियम कितना महत्वपूर्ण होता है और उसके कारण कई प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। कई ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से आप में पोटैशियम की कमी हो सकती है, क्योंकि हो सकता है कि आप पर्याप्त हरी सब्जियां खा रहे हैं लेकिन फिर भी आप में इसकी कमी है। अगर आप पेनिसिलिन लेते हैं तो आप में पोटैशियम की कमी हो सकती है। डायूरेटिक्स या स्टेरॉयड लेने पर भी आप में पोटैशियम की कमी हो सकती है। क्रोनिक स्ट्रेस या हाई कार्ब डाइट लेने के कारण इंसुलिन के बढ़े हुए लेवल की वजह से भी आप में पोटैशियम की कमी हो सकती है। कीटोजेनिक डाइट के कारण भी लोगों में पोटैशियम की कमी हो सकती है। मान लेते हैं कि आप कीटोजेनिक डाइट शुरू करते हैं, जिसे हम कम कार्ब वाली डाइट कहते हैं, और मान लेते हैं कि आप में पहले से पोटैशियम की कमी है और आप कोई भी पोटैशियम इलेक्ट्रोलाइट या सप्लीमेंट नहीं ले रहे हैं, तो होता यह है कि पोटैशियम ग्लाइकोजन को स्टोर करने में आपकी मदद करता है और ग्लाइकोजन आपके लिवर और आपकी मांसपेशियों में मौजूद शुगर होती है। इसलिए अगर आपका शरीर ग्लाइकोजन का इस्तेमाल करता है तो उसके कारण आप में पानी और पोटैशियम की कमी हो जाती है। इसलिए अगर आप कीटोजेनिक डाइट के दौरान पोटैशियम नहीं लेंगे तो आप में उस कारण के चलते पोटैशियम की कमी हो जाएगी। अगर आप फास्टिंग कर रहे हैं, जैसे कि मान लेते हैं कि आप तीन या चार दिन से फास्टिंग कर रहे हैं और आप सप्लीमेंट्स, खासकर इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे कि पोटैशियम, ट्रेस मिनरल्स या बी विटामिन्स नहीं ले रहे हैं, तो आपको उतने लंबे समय की फास्टिंग से प्रॉब्लम्स शुरू हो सकती हैं। मान लेते हैं कि आप तीन से पाँच दिनों की फास्टिंग कर रहे हैं और फास्ट खोलते ही आप तेजी से खाने लगते हैं। आप बहुत ज्यादा कार्ब खाते हैं, जिसे रिफीडिंग सिंड्रोम कहते हैं, जिसे हम पोटैशियम की गंभीर कमी कह सकते हैं।
मैं अभी उसकी बहुत ज्यादा बात तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन मैं इतना बता सकता हूं कि इसके कारण आपके खून से पोटैशियम तुरंत आपके सेल्स में पहुंच सकता है और शरीर में पोटैशियम की गंभीर कमी हो सकती है, जो बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। क्या आप जानते हैं कि अमेरिका में एक औसत इंसान 60 प्रतिशत कैलोरीज अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स से प्राप्त करता है, जिसमें से न्यूट्रिएंट्स हटा दिए जाते हैं। उदाहरण के लिए डोरिटोस की बात करते हैं। मैं कॉलेज के दिनों में बहुत ज्यादा मात्रा में डोरिटोस खा जाया करता था। सुबह उठते ही मैं देखता था कि मेरे हाथों और पैरों की उंगलियां सूज गई हैं। उस समय पर मुझे सेहत की कोई भी जानकारी नहीं थी, मुझे कुछ भी मालूम नहीं था। मुझे लगता है कि उस समय पर डोरिटोस में 11 इंग्रेडिएंट्स डाले जाते थे, लेकिन शायद अब इंग्रेडिएंट्स की संख्या 30 तक पहुंच चुकी है। इसमें विभिन्न फ्लेवर्स भी डाले जाते हैं, जिससे ऐसा लगता है कि आप हॉट विंग्स के साथ टाको खा रहे हैं। क्या डोरिटोस में बहुत ज्यादा पोटैशियम मौजूद रहता है? नहीं, ऐसे फूड्स और फास्ट फूड रेस्टोरेंट में मिलने वाले खाने में बहुत ज्यादा सोडियम मौजूद रहता है, जिसका स्वाद आपको बहुत ज्यादा पसंद आता है। आप इसे बहुत ज्यादा खा जाते हैं और फिर आप में पोटैशियम की कमी हो जाती है। इसलिए जितने भी फास्ट फूड रेस्टोरेंट हैं जो आपको हर गली नुक्कड़ पर मिल जाएंगे, यहाँ के खाने से आपको भरपूर सोडियम के साथ बहुत ज्यादा खाली कैलोरीज मिल जाती हैं, जिनमें नामात्र के बराबर न्यूट्रिएंट्स और जीरो पोटैशियम होता है। जितने भी लोग ऐसे रेस्टोरेंट्स में जाते हैं, अगर आप उन्हें देखेंगे, अगर आप उनकी आंखें देखेंगे तो आपको उनकी आंखें सूजी हुई दिखाई देंगी और वे बिल्कुल भी स्वस्थ नहीं दिखेंगे। उनके सेल्स की बैटरी की पावर खत्म होने लगती है। पैदल चलते समय उन्हें थकान लगने लगेगी और फिर इन सभी लक्षणों का इलाज आप अलग अलग दवाई लेकर करेंगे। आप हाई ब्लड प्रेशर की दवा लेने लगेंगे, आप खून को पतला करने वाली मेडिसिन या एनर्जी ड्रिंक्स लेंगे। आप एडिमा और हाई ब्लड प्रेशर के लिए डायूरेटिक दवाइयां भी लेंगे, जिनके कारण पोटैशियम की और भी ज्यादा कमी होने लगेगी। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप ये एक्सपेरिमेंट खुद के साथ करना शुरू करें। केवल एक हफ्ते तक हाई पोटैशियम वाले फूड्स खाएं, भरपूर मात्रा में हरी पत्तेदार सब्जियां खाएं और अगर आपको हरी सब्जियां खाना पसंद नहीं है तो आप उनका शेक भी बना सकते हैं। आप ब्लेंडर में केल के साथ ब्लूबेरीज ब्लेंड कर सकते हैं। आपको कई सारी रेसिपीज मिल जाएंगी, लेकिन आपको पोटैशियम से भरपूर फूड्स की मात्रा बढ़ानी चाहिए और आपकी कई प्रॉब्लम्स दूर होना शुरू हो जाएंगी। अगर आप जानना चाहते हैं कि खाने में पोटैशियम की मात्रा कितनी होनी चाहिए तो मैंने उस पर एक वीडियो भी बनाया है, आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।